जिन्दगी की राह में कहीं खो गया है इंसान मन्जल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान हौसलों को कर बुलन पूरे होंगे अर्मान ऊचे हो विचार मुश्किलों में हो मुस्कान राजयोग के राज को जान जिन्दगी बने आसान जिन्दगी बने आसान जिन्दगी बने आसान चोटे बच्चे को देखा है? वो किस तरह हर छोटी सी छोटी चीज में कितना excited हो जाता है? वो अगर सूरज को भी देखता है, तो उतनी ही आसचर्य से देखता है, उतनी ही खुशी से देखता है, जितना वो एक छोटी से फूल को देखता है. क्या हम जिन्दगी की छोटी-छोटी चीजों में खुशी ढून पाते हैं, एक बच्चे की तरह क्या हम जिन्दगी को जी रहे हैं, क्या वो excitement कहीं न कहीं हमारे जिन्दगी से खोतो नहीं गया है, उस चीज को वापस लाने के लिए एक ऐसा गुण है जो आज हम introduce करने वाले ह जिसका नाम है appreciation, अर्थात जिन्दगी की छोटी-छोटी खुशियों को अपने जिन्दगी में खुशी का रूप देना, हम जानेगे कि किस तरह से appreciation हमारे जिन्दगी को पूरी तरह से बदल देगा, इसके बारे में जानने के लिए, आज हमारे साथ हैं Dr. Girish Patil जी, Om Shanti भा उसके बारे में समझते जा रहे हैं, उसे अपने जिन्दगी में धारन करते जा रहे हैं, मैं अपने experience से बोलना चाहूंगी कि बहुत सारी चीज़े clear होती जा रही हैं, बहुत सारे अवगुण जो हैं, वो गुणों से replace होते जा रहे हैं, और understanding से, understanding से, हैसे को ना कि values को अपनी जिन्दगी को बहतरीन बनाने में मददगार बनते जा रहे हैं, आज का हमारा topic है appreciation, प्रके सहाब appreciation है क्या, एक ऐसी उर्जा जिसके बारे में मैं जाना चाहूंगी, जिससे हमारी पूरी जिन्दगी में रोश्नी भर जाएगी, अना इक बेन अपने starting में अच्छा स इसे होता है, उसको कह सकता है curiosity, जिग्यासा, तो वो एक जिग्यासा जनरल हो सकती है, भी appreciation में भी एक प्रकार से उसका मूल है, वो तत्व है, परन्तो तत्व है वो positive रूप में है, कि हर चीज को जहां भी देखो है ना उसे appreciate करो, फूल को देखो appreciate करो, व्यक्ती को देखो appreciate करो, और उसके मूल को आप appreciate करो, वन यहां तक भी अभी तो कहते हैं, यह हमार एक पुरा प्रोग्राम है, विहासा कहते है, values in healthcare and spiritual approach, उसमें एक शब्द है, appreciative inquiry, वो activities है, वो activities में कहते हैं, कि भी argue नहीं करो, जी, डिसकस नहीं करो, have an appreciative inquiry, कुछ नहीं मैं जानना चाहता हूं, have some curiosity about it. Correct. डॉक्र साहब, जिस तरह से हमें शुरुआत की है, इस episode की, हमने जाने की कोशिश की है कि appreciation, वैसे तो दो तरीके हैं appreciate करने के, एक है बाहरी तरीके से करना, और दूसरा है दिल से करना, इन दोनों में बहुत फर्क है. Naturally. कुछ व्यक्तियों की ये आदत होती है कि वो सब को appreciate करते हैं. क्यों? क्योंकि वो खुद का ऐसा एक image create करना चाहते हैं, कि मैं बहुत अच्छा हूँ. लेकिन अंदर ही अंदर, उनकी दिमाग में कुछ और ही चल रहा होता है. तो दिल से appreciate करने में, और बाहरी तरीके से appreciate करने में क्या फर्क है? एक तो सबसे बहुत बोड़ी लेंग्वेज से भी पता चल जाएगा. पड़ा सुक्ष्मा है परन्तु बोड़ी लेंग्वेज से पता चलेगा. और दूसरा, उसके बाद में जो vibrations आएंगे ना वो भी गलत आएंगे. किसी ने appreciate किया, सबस मुझे कि बहुत अच्छे डॉक्टर है. और फिर परन्तु अंदर में भाव तो यह है कि क्या फालत हुए? तो वो जो अंदर का भाव है, वो वाइब्रेशन के रूप में भी आएगा. पता चलेगा कि यह जो प्रसंसा करा है सही नहीं है. वो चीज पता चल जाती है. फीलिंग्स के पता चल जाता है. यहां तक देखा है कि जैसे पेशन्ट आता है, चेंबर में पता चलता है. यह तो अहो भाव से आया है. यह नहीं है बहुत सारे प्रोग्राम्स देखे, इनके पास जाएंगे, अच्छे हो जाएंगे. एक है भी निट्रल भी है. यह अच्छे डॉक्टर उनके पास जा रहा हूं, क्या होगा? एक है वो असुरक्षा को लेके भी आया है. डर के भी आया है. यह तो नेगेटिव लेके भी आया है. कि भी किसे ने फोर्स किया है कि तुम जाओ. लेकिन वो जाना नहीं चाहता है. तो बोडी लेंग्वेज से पता चल जाता है. पर मुझे तो पता नहीं चलेगा. मुझे कई बार ऐसा लगता है कि suppose मेरे friends मुझे बहुत appreciate करते हैं. उसमें से कुछ एक friend मेरी मुझे से jealous है. लिकिन मुझे दिखाने के लिए appreciate कर रही है. तो वो मुझे पता नहीं चलेगा. लिकिन थोड़ा पहना, detach हो करके उसको feel करो. उसमे involve नहीं हो जाओ. अभी भी नहीं होना चाहिए. को appreciate करें ना, तुभी अच्छा तो बोलो ही. पर उसमें हमें बहे नहीं जाना है. उसकी अपेक्षा नहीं रखनी है. अब expectation रखेंगे, तो भी फिर दिक्कत होगी. जिसे कहते हैं कि हम वही सुनते हैं जो हम सुनना चाहते है है ना, हमें वही दिखता है जो हम देखना चाहते है. इतलीस इतना भी हम करें ना कि भी हम न्यूट्रल बनें. और देखो कि भी लोग संपर्ट में, बले आप यंग है, वा आ रहे, बात कर रहे, आप देखना उनके बोडी लेंग्वेज से भी पता जादा सिखाने की भी सिर्फ हमें बहुत जादा जैसे कहेंगे कि भी बुद्धू नहीं बनना है. आप इनोसंट हो सकते हैं. जस्ट मैं भी पूछने वाली थी आपसे, कि मैंने लोटस किया है कि जो व्यक्ति दिल से अप्रिशेट करते हैं, उनके अंदर एक अजीब सी इनोसंस होती है. वो पोज एक बिजनसमान है. अगर उसे वाच्मान बहुत हर वक्स सही समय पर सही कार्य करता है. अगर वो एक वाच्मान को जाकर के अप्रिशेट कर दे कि तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो मेरे लिए, तो उस व्यक्ति के शायद एक महिना खुशी से बीतने वाल है. कि मैं सर ने appreciate कर लिए. तो इतना innocence होता है और मुझे रगता है वही एक बच्चे से अपने आपको जोटता है. कि जिस तरह से बच्चा innocence से appreciate करता है हर चीज को, उसी तरीके से हमें अपने अंदर के बच्चे को कभी मनने नहीं देना है. बहुत अच्छा श्टेटमंट है, कि हम सब के अंदर बच्छा है, उसको मरने नहीं तो, वो एक चाइल्ड लाइक पॉजिटिव कॉलिटी है, चाइल्डिश होना अलग चीज है, और चाइल्ड लाइक होना अलग चीज है, वो सचमुच ऐसे बनो, ता नहीं चरूर आप में बहुत अच्छा कहा, कि वियो व्यक्ति के एक सप्ता अच्छा चला जाएगा, सप्ता ट्रस्ट में कई बार एक महीन अच्छा चला जाएगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है, डॉक्टर साहब कि पॉजिटिव अप्रिशियेट जो हम किसी को करते हैं, तो हमारे अंदर से अप्रिशियेट करने के लिए, कौनसी ऐसी चीजें हमारे अंदर होनी चाहिए, कौनसी ऐसी पात्र हमें बनने की जरुत है, जिससे हम दिल से लोगों को अप्रिशियेट करता है, एक तो यह सबसे अच्छा तो कि यह हमारी कोर वैल्यू है, इंटर्नल है, तो अगर हमने व मैं ने थोड़ा वो अभ्यास किया कि मैं वा दिव्यचेतना हूं I am a spiritual being with this sort of human occasional experiences वो अगर अंदर मैं तो मैं आपके अंदर भी वो जो core value है उसी को देखूंगा बाहरी चीजों को नहीं देखूंगा कि वो pun है या executive है वो नहीं देखूंगा और जब मैं सबको एक नज़र से देखूंगा तो उसमें भी मुझे वही दिखाई देगा कि वह भी आत्मा है वह भी पवित्रा आत्मा है वह भी दिव्यात्मा है उसमें भी वह दिव्यता का पूंज है आज वो रोल अलग कर रहा है पर उसमें वह दिव्यता का पूंज है तो जब व्यक्ति वह अभ्यास करता है तब स्वाभाविक हो जाता है ब्लकुल टॉक्र सहाब मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि इस पूरे विश्व में एक ऐसा व्यक्ति होता है हर इंसान के जिंदगी में जो सदा अप्रिशेट करता है वो है मा जबी भी आप देखिये मा के सामने में अगर किसी बच्चे की बुराई कर दो तो उस दिन क्लास हो जाएगी गलती से भी आप हर मा चाप चाहे बच्चा कितना भी गलत काले करके आया है या कई बार कुछ गलती कर दी लेकिन उनकी अंदर में सदा उनके लिए प्यार होता है सदा अप्रिसियेशन होता है क्यों? क्यों मैं सच में जानना चाहती हूँ यही मैं खुद इतनी बिकॉस मैंने वो महसूस किया है और जबी भी मैंने जिस किसी भी व्यक्ति को देखा है चाहिए कितने भी भूड़े व्यक्ति क्यों न हो लेकिन अपनी ममी के बारे में उनकी वही सेम राय होती है जो एक छोटे से बच्चे की राय होती है कारण यह है कि भी मधर बच्चे को unconditionally accept करती है ओ हैसा भी है मन्द बुद्धी का भी है मेरा बच्चा है यह न मेरा ही वो क्या कहेंगे ब्लड अन फ्लेश इस माइन वो जो फिलिंग है वो अनुभव के कारण मा बच्चे को जैसा है वैसा accept करती है और यह एक कहेंगे कि सारे वैश्विक स्थर पे भी आ सकती है इसका मतला वहाँ पर तो शारीरिक स्थर पर भी मैंने जनम दिया है परन्तु आत्मा के रूपे हम सब एक है हम सब परमात्मा के बच्चे है तो फिर तो हम सब एक दूसरे से connected है हाँ naturally connected है आजे कोई कारण से ही हाँ हम अलग हूए इक तो बहुत बड़ा और धार्मिक कारण भी हो सकता है कि भी मैं ये धर्म , एक्स भर्म का हूँ ओ यी धर्म का हूँ इसके कारण अहे जिख़़ञ का है करेक्ट धर्म एक ही है ना धर्म स्थापक भी एक है फिर उसमें दो डिविजन हुए और वो छोटे से कारण से हुए कि उनका follower कौन स्थापक है तो second कौन उसमें थोड़ा सा डिफरेंस हो गया और फिर दो अलग विचार धाराय हो गई सभी एक कोई मानते हैं धर्मस्थापक एक है उनकी जो holy book है वह भी एक है लेकिन इतना जगड़ाए बात मत पुछो कि नहीं एक को देखना भी नहीं चाहते है बलकुर इना कि उसमें तो बहुत बड़े युद्ध हो गये मारो काटो ऐसी स्थिती होगी तो क्यों देखी वो फर्क तो मामूली छोटा साही है सब पुछ सेम है क्योंकि वो जो अंदर में acceptance आना चाहिए एक जैसे कहेंगे कि spiritual भावा आना चाहिए कि भी हमारे धर्मस्थापक तो एक ही है हमारी जो पवित्र किताब है वह भी तो एक ही है पिर ये छोटी सी बात में हम नस्कियों रखते हैं जुक दुश्मन के साथ भी नहीं रखेगा इतना हैटरेट उनके दुसरों के प्रती है जबकि हम सामने वाले व्यक्ति को पूरी तरह से जानते भी नहीं है उन्होंने हमारे साथ कुछ बुरा भी नहीं किया है कि उनका जनम वहाँ हुआ करेक्ट इस तो टॉक्तर साहब अप्रेशियेशन और अग्नोलेजमेंट और ग्राटिटिवड इन तीनों के बीच में क्या अंतर है कि आपने अच्छा एंकरिंग किया तो आप यहां से बाहर जाएंगे कोई आपको एकनोलेज करेगा जी आपने अच्छे प्रश्न पुछे आपने डायलोग अच्छा किया तो उसका संबंध आपकी वो क्षमता पर है कि कोई वर्कर ने अच्छा काम किया तो उसको अखनोलेज करेंगे लिकिन अप्रिशियेशन का आधार उनके परफॉर्मंस पर नहीं है कारियक शमता पर नहीं है ना कि just know you are a good person as a human being you are good तो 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 अप्रिशियेशन नहीं नहीं है और ना ही gratitude नहीं ग्रैटिटूड भी क्या है कि ग्रैटितूड में एक कहीं कुछ अब्लिगेशन का भी भाव है कि आपने मेरे लिए कुछ अच्छा किया लेकिन अपने मेरे लेकिन कुछ भी नहीं किया अपने मेरे लिए लेकिन फिर भी मैं as a being I am appreciating you जब भी आप appreciate करते न तो automatic divinity अंदर में आती है in a real sense gratitude में divinity नहीं है it can be psychological फिर acknowledgement also वो तो ऐसे कहेंगे कि management की बात है तुमने कैसे किया whereas appreciation is really spiritual और कुछ हां और सचमुच करना चाहिए no for nothing even वो इसमें कहीं हो सकता है कि gratitude का भी भावा आजाए तो सबसे ज़्यादा हमें appreciate करना है तो मधर को आपने भी बोला जी बिल्कुल तो और इस प्रकार से हो कि भी उनको एक करोड़ रुपिया दोना तो भी वो चीज नहीं मिलेगी ऐसी चीज आपने सचमुच एक realistically अपने दिल से अगर कुछ की आहो के लिए तो मुझे एक उधारन याद आते है मैं आपको बताता हूं कि जब हम छोटे थे ना तो गाव जाते थे उत्तर गुजरात में वड़नगर एक गाव है क्यों अमदावाद से वहाँ जाना होता था तो slow train फासला कोई ज़्यादा नहीं है लेकिन वो train slow होती थी मुझे ठीक से याद है धाई तीन बज़े चलती थी आठ बज़े पहुंसती थी उसको तारंगा लोकल बोलते थे सेद अभी तो नहीं रही हो और फिर गाव में जाते थे तो free होते थे तो भी कहीं कहीं वहाँ एक temple है वहाँ भी जाएंगे वो जब गाड़ी आएगी तो कहीं भी मेरे नाना उकुलापूर में थे वो आते थे तो भी हम सब train में चले जाते थे इस सारे दीन तीन चाते नहीं हो गी सहएंग और तब न वो first class का डबबा नहीं होता था एक तो जनररल कلاस और दूसरा second class तो लोग जनरल क्लास में आते थे और में एक उंकल थे थोड़े पईसे वाले थे तो second class में आते थे ना एक हम लोग देखने जाते हैं इसके अंदर क्या-क्या फैसिलिटीज है इसके में और जब साइथ कोई कोने में होगा मुझे भी लगता है मैंने थोड़ा इंट्रोस्पेक्शन की है जब साइकालोजी पड़ी तो तब गए तो कभी ऐसा विचार आया था कि भई बड़े होंगे अच्छे बनेंगे माबाप को भी इस सेकेंड क्लास में लेके आएंगे और फिर तो जब मैं अरॉंड उसके बाद को भूल भी गए मैं 38 years का होगा कि तब तो मैं प्लेन में काफी travel करने लगा था भी हर सब्ता प्लेन में कहीं न कहीं जाते थे foreign में जाते थे इंडिया में जाते थे तो एक बार मैंने मम्मी को कहा कि मम्मी आपको भी प्लेन में नहीं बैठे आपको भी प्लेन में लेके जाते हैं, तो तुम जाते हो उसी से हम तो खूश है, तुम इतना प्लेन में ट्रावेल करते हो, वी अर्वेरी हैपी, पिर पूराइब का नहीं नहीं, आपको कुछ तो होना चाहिए, एक बार मैंने फुर्ट तुम जाते हो प्लेन से तो मुझे दर लगते हैं, लेन में नहीं आना है, फिर एक बार आना थामदावाद आते थे हम, तो तब वो सवराष्ट्र मेल में फर्स क्लास एश्टी का कमपार्टमेंट होता था, तो मैंने सूचा कि उनको सर्प्राइज देनी चाहिए, तो है न, वो चारे वो सीट बुक करा ली, पुराइक अंपार्टमेंट भूबक कर वाली, और जैसे अंदर गए, तो शी वास सो हैपी, तो हमारे घर जैसा, जैना कि भी हमारा घर है यहाँ तो, और जब तक अमदावाद उत्रे भी, शी वास वेरी हैपी, तो इस प्रिस आप आप नो, तो गीव सम्थे, तो वेरी ल तो इस पहले पहले फादर का नाम लिखा, फिर नीचे मेरा नाम था, तो फादर बला रहे मैं तो बुढ़ा हो गया हूँ, तो यह चोटी-चोटी चीजें कितना जिंदगी में दूसरों को खुशी देती है, आप यह कहना चाहरे हैं और यह एक सिंपल, कहीं बार भी जब बच्चे बड़े होते, कमाने लगते, अपना घर लेते हैं, तो कहीं बार बोलते हैं, पिता जी मेरे साथ रहते हैं, एक्चुल इचुल इचुट बी रिवर्स, मैं पिता जी के साथ रहता हूँ, तो यह सिर्फ रिप्रेट देने की बात होती है, यह आपने एकदम सही कहा, कि कहीं न कहीं यह एक ग्राटिटीव देने का तरीका है, जितना हमें जिंदगी ने दिया है, उसे वापस लोटाने की बात होती है, अज मैंने देखाई कि जब माबाब भुडे होते हैं, एक तो उनको कहीं इनसेकुरिटी हो सकती ह उसकी कारण वो कुछ करते हैं, वो डिफरेंट है, पर उनको आम तोर पर उनकी अपेक्षा बहुत थोड़ी सी होती है, जब हम ऑफिस से घर आते हैं, ज़स्ट आप अगर मा या फाधर है, बोलो हलो डैडी, कैसा है, तो साई तो आपको वह रोके गाने, तो बेटे हाथ प बात करना, so true, so these are all internal subtle things, कि जिस पर हमें ध्यान देना चाहिए, बिल्कुल डौकर साहब, आज का जो हमारा एपिसोड रहा है, ये कापी emotional रहा है, हमने एक ऐसे गुन के बारे में चर्चा की, जो हर व्यक्ति को खुशी देता है, चाहे वो एक चोटा सा बच्चा ही क्यों न हर व्यक्ति के जिंदगी में ये इतना आवशक है, कि एक सिर्फ इसकी वज़र से उनकी जिंदगी में सदा खुशी भरपूर रहेगी, जिसका नाम है appreciation, thank you so much भाईजी, आपने हम अपना valuable time दिया, thank you for your valuable time, om shanti, om shanti, दोस्तों, आज के एपिसोर में हम ने चाना, कि किस तरह से, एक छोटे से बच्चे की तरह, जिंदगी की छोटी-छोटी चीज़ों को अगर हम appreciate करेंगे, हम हर चीज को feel करेंगे, और उसे दिल से gratitude देंगे, तो जिंदगी में जो छोटी-छोटी चीज़े हैं, वो भी आप से फिर मिलेंगे, आपके ही शो में, जिंदगी बने आसान, ओम शांती